Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज जो है मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कि आप सभी का एग्ज़ाम जो है बहुत पास है। कुछ बच्चों का कल है, कुछ बच्चों का उससे नेक्स्ट डे है, कुछ बच्चों का बीस तारीख को है, किसी का अट्ठाईस को है, किसी का इक्कीस को है, ठीक है। तो सबको जो है एक क्वेरी रहती है, वो रहती है आपकी DRESS CODE को लेकर, यानी कि आपका DRESS CODE एक्चुअल में कैसा होना चाहिए। कुछ बच्चों को क्वेश्चन रहता है कि क्या मैम हमें स्कूल की ड्रेस पहनकर जानी चाहिए, क्या मैम हमें फॉर्मल ड्रेस पहनकर जानी चाहिए, क्या मैम हम लेगी वियर कर सकते हैं, जीन्स वियर कर सकते हैं, शर्ट वियर कर सकते हैं, क्या हम पोनीटेल करके जा सकते हैं, क्या हम जो है ठंड चल रही है तो क्या हम कोट पहनकर जा सकते हैं, जैकेट डालकर जा सकते हैं, ग्लव्स पहनकर जा सकते हैं। ये सारे क्वेश्चंस आप सभी के मन में ज़रूर उठते होंगे और इनफैक्ट हर एस्पिरेंट के मन में उठते हैं जो पेपर देने जाता है, है ना। तो आज मैं आप सभी के डाउट्स को क्लियर करूँगी इस वीडियो में, और आज की इस वीडियो को आप जल्दी से क्या कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। सबसे पहले तो जल्दी जल्दी लाइक करो, अपने फ्रेंड्स में शेयर करो, उन्हें भी पता चलना चाहिए। और कमेंट बॉक्स में अगर कोई दूसरी क्वेरी हो तो मुझे बता दो, मैं वीडियो जो है या फिर वीडियो बना दूंगी या फिर आपको रिप्लाई कर दूंगी। ओके, सो DRESS CODE की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ DRESS CODE होना कैसा चाहिए। देखो, सबसे पहली बात, DRESS CODE आपका बिल्कुल सिंपल होना चाहिए। ऐसा ना हो कि जो आप हैं जो काफ़ी चमक धमक के कपड़े पहन के जा रहे हैं, समझ रहे हैं ना चमक धमक से मेरा मतलब क्या है, जैसे कि काफ़ी शाइनिंग वाले कपड़े पहन कर जा रहे हैं, जो कि पार्टी वियर कपड़े होते हैं, उनको पहन कर नहीं जाना है, तो उनको कर दो क्रॉस, उनको हटा दो। नेक्स्ट आपका आता है, आप जो है किसी भी कलर का जो कपड़ा है वो वियर कर सकते हो, कोई भी ड्रेस आप वियर कर सकते हो किसी भी कलर की, चाहे आपकी रेड हो, ब्लैक हो, वाइट हो, कैसी भी हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कोई बच्चा अगर अपनी स्कूल की ड्रेस पहनकर जाना चाहता है तो इससे बेस्ट तो कुछ है ही नहीं, वो पहनकर जा सकता है, नो प्रॉब्लम। कोई बच्चा अगर घर की ड्रेस में कंफर्टेबल होता है तो वो घर की ड्रेस पहनकर जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है SOSE वालों को। आप जीन्स पहनकर जा सकते हैं, आप कार्गो पैंट्स भी पहनकर जा सकते हैं, आप पॉकेट वाली जो पैंट्स होती हैं, काफ़ी सारी पॉकेट्स होती हैं, आप पहन कर जा सकते हैं क्योंकि वहाँ पे चेकिंग होती है ऑलमोस्ट। पर अगर आप अवॉइड करना चाहें तो काफ़ी अच्छी बात है, अवॉइड कर दो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप एक क्वेश्चन उठता है कि क्या मैम हम जैकेट पहन सकते हैं, हम कोट पहन सकते हैं? तो देखो जैकेट कोट आप बिल्कुल पहन सकते हो क्योंकि सर्दी है तो आप पहनोगे ही ऑफ कोर्स, इतनी ठंड में बिना कुछ पहने आप कैसे जा सकते हो। जैकेट कोट या अदर जितने भी विंटर वियर्स होते हैं, अगर आप उन्हें नहीं पहनोगे तो सर्दी लग जाएगी। तो ये चीज़ें आप पहन सकते हो, इनको आप कर सकते हो राइट, ठीक है। जीन्स पहन सकते हो और शॉर्ट्स, शॉर्ट्स ना पहन कर जाएं प्लीज़।
जैसे कि आजकल जो है मोस्टली बच्चे शॉर्ट्स पहनते हैं, गर्ल्स भी बॉयज़ भी, तो ये चीज़ को अवॉइड करो। बॉयज़ भी शॉर्ट्स ना पहने, गर्ल्स भी शॉर्ट्स ना पहने, क्योंकि आप वहाँ पर एज अ स्टूडेंट जो है अपना क्या देने जा रहे हो, अपना एग्ज़ाम देने जा रहे हो, तो शॉर्ट्स को अवॉइड करो। बाकी आप मफलर भी यूज़ कर सकते हो, हाँ कैप भी, कैप जो होती है वो भी आप यूज़ कर सकते हो क्योंकि सर्दियाँ हैं, ठीक है। लेकिन जो ग्लव्स होते हैं वो आपको यूज़ नहीं करने हैं। अब आप कहेंगे कि मैम सर्दियाँ हैं, हमें तो ठंड लगती है, हम ग्लव्स क्यों नहीं यूज़ कर सकते? इसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीज़न है। वो रीज़न ये है कि अगर आप ग्लव्स जो है वो कहाँ पर पहने जाते हैं, वो पहने जाते हैं हैंड्स में, है ना। और कुछ बच्चे जो हैं, देखो हर कोई जो है ये चीज़ देखता है कि बच्चा चीटिंग करता है, नहीं, कुछ बच्चे जो है चालाक बनते हैं कि भाई हम तो ग्लव्स पहन के जाएंगे और चिट्स को जो है ग्लव्स के अंदर डाल लेंगे, है ना, ऐसा करते हैं बच्चे। तो ये सारी चालाकी आपकी वहीं पर सेंटर पर निकल जाएगी, क्योंकि वहाँ पर जो है वो ग्लव्स को निकलवा देंगे और आपकी चिट्स भी निकल जाएंगी। तो चिट्स बनाने से बेटर ऑप्शन आपका ये है कि आप ग्लव्स ना पहन कर जाएँ। और देखो जो बच्चा विदाउट चीटिंग के भी ग्लव्स पहन कर जाता है, मैं ऐसी बात नहीं कर रही कि हर कोई बच्चा ऐसा करता है, कुछ कुछ बच्चे होते हैं, है ना, हर टाइप के बच्चे होते हैं। तो जो बच्चा जो है विदाउट एनी मतलब उनमें कोई फॉल्ट नहीं है और वो वैसे ग्लव्स पहन कर जा रहे हैं, तो भी आप उस चीज़ को अवॉइड करो, क्योंकि आपको वहाँ पर जो है उसको उतरवा दिया जाएगा, फिर आपको वो कहीं कहीं रखना पड़ेगा, तो इस चीज़ में बहुत वो हो जाती दिक्कत, इसलिए ग्लव्स को अवॉइड कर सकते हो आप सभी। ओके, एंड एक क्वेश्चन होता है, तो ये तो आपकी ड्रेस की हो गई। अच्छा, अब गर्ल्स में एक होता है कि मैम हम जो है खुले बाल कर सकते हैं या हम जो है पोनीटेल कर सकते हैं, मेरे बाल बहुत छोटे हैं, मैं पोनीटेल भी नहीं कर सकती, मेरे बाल बहुत छोटे हैं, मेरी गूंथ की चोटी यानी कि ब्रेड नहीं बनती है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो देखो आप जो है अगर आपके बाल बहुत ही छोटे हैं कि मतलब उसमें से पोनीटेल बन ही नहीं सकती, तो उनको आप खोलोगे, उसके सिवा कोई चारा नहीं है। अगर आपके बाल इतने हैं कि आपकी पोनीटेल बन सकती है, सो आप जो है पोनीटेल बना सकते हो। अगर आपके इतने बाल हैं कि आपकी एक ब्रेड भी बन सकती है, सो आप उसको ब्रेड में करो, क्योंकि देखो आपको ही ईजी रहेगा। अब वहाँ पर कोई फैशन शो तो होता नहीं है, आपको जो है सिंपल अपना एग्ज़ाम देने जाना है जो कि आप कंफर्ट जोन में देना चाहोगे, है ना। तो आप जो है अपने कंफर्टेबल रहकर जाओ। और अगर किसी के बाल बहुत लंबे हैं और वो बच्चा खोल कर जा रहा है तो वो ना करें, उससे जो है थोड़ा सा मतलब लुक हमारा थोड़ा ऑकवर्ड लगता है ना, तो ये चीज़ आप भी समझ रहे होगे, तो ऐसा ना करना। तो आज की वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching this video. आप सभी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स में, कोई बच्चा न्यू है तो वो सब्सक्राइब कर सकता है, Telegram group को ज्वाइन कर सकता है, और अपना पेपर अच्छे से देकर आना। All the best for your exam, thank you.